राजधानी पट्टा को बेहतर कलेक्टिवीटी देने के लिए करिप्ट 140 किलो मीटे लंबी 6 लेन के पट्टा रिंग रूट का निर्मान हो रहा है पहले फेस की सरक को पूडा करने का लक्ष मार्स 2023 है सरक निर्मान के लिए फ्लाई एश की उपलगदा के लिए NHI की ओर से एंटी पीसी बिजली प्लान्ट को पत्र लिखा गिया है सरक में नीचे का लेयर तयार करने में फ्लाई एश का उपियोग होता है मिट्टी की कमी को लेकर इसका इस्तमाल होता है बिहाता से सरमेडा की बीच बनी सरक में करहोली से रामनगर की बीच सिक्स लेन सरक बनाने का काम NHI की जिम्मे है सरक के दोनों किनारों पर 3 फूट उचाई बॉंडरी बननी है ताकि सरक किनारे अतिक्रमर नहीं हो साथे सरक पर अचानक आने वाले जानवर आदी से दुरगटा की आशंका नहीं होगी पैकेस्टू में गंगा नदी पर दिगवारा शिर्पुर पुल का करीब 15 कीमी लंबाई को करीब 5000 करों रूपिय की अनुमानित लागा से निर्वार एजनसी का चेयन टेंडर के माध्यम से किया जा रहा है 9 किलो मीटर पुल की लंबाई है शिर्पुर वर दिगवारा दोनों साइट 6 कीमी का एप्रोच रोड बनेगा शिर्पुर साइट में एप्रोच रोड की कनहौनी से जोड़ा जाएगा शिर्पुर से दिगवारा की बीच बनने वाले पुल को लंबाग 8 कीमी हिस्सा गंग हारा इलाके में बनाना है एप्रोच रोड वरपुल निर्वार के लिए 89 हेक्टेर जमीन की जरूरत है पटना साइट में 9 हेक्टेर जमीन चाहिए दिगवारा साइट में 20 हेक्टेर जमीन की आवशकता है पटना साइट की जमीन अधिग्रमन के एवन में लगब 12 करूर मुआफजा भुकतान हुआ है पटना जीले के शेरपुर, खासपुर, बलुआ, रामपुर, जंगरिया मंगा, रापाल, दियारा, शंकरपुर, पट्टी वा, गंग, हरा के अलावा साइट जीले के सैटपुर, दिगवारा मिडपुर, भुआल वा, मुनुपुर, गौमे, होकर पुल गुजरेगा करीब 38 किलो मीटर राम नगर कनहौली पटना रिंग रोल पैकेज वन बनाने के शुरुआग बिहाटा से हुई है बिहाटा से यह सरक कुमहारर और मसौरी के बीच बेलदार इचक तक जाएगी बिहाटा सरमेरा पत में इस भात से एक नई सरक कच्ची दर्गा कर जाएगी कच्ची दर्गा से बिदूपुर तक गंगा नदी पर बन रहा पुल इसका हिस्सा होगा बिदूपुर में हाजिपुर शहर के पाच कीमी उत्तर या सरक दिगवारा की ओर मुर जाएगी दिगवारा में गंगा नदी के पुल बनेगा जो दानापुर के शेरपुर के बीच होगा शेरपुर से एक सरक बिहाटा को जोड़ेगी बिहाटा सर्मेडा और प्रस्तावित औरंगा बाद दर्भंगा भारता माला कॉरिटर राम नगर में पट्टा रिंग रोज से जोड़ेगे इसके साथ ही दानापुर के शेरपुर से सारण के दिगवारा के बीच गंगा पंडेया पुल बनेगा गंगा नती के उत्तर के तरफ रिंग रोज से वैशाली को फोर लेन से करेक्टिविटी मिलेगी बक्तियारपुर ताजपूर रास्ते आने वाली लोगों के लिए NH-103 के चक सिंग गदर और ताजपूर हाजिपूर रोज के वैशाली जाना भी आसान होगा